हेलो व्यूअर्स, आशा है आप बीपीएससी की तैयारी बहुत ज़ोर शोर से कर रहे होंगे। और इसी बीच हम practice set 8 लेके पहुँचे हैं आप लोग को प्रैक्टिस कराने के लिए। तो इसके पहले एक इंटरेस्टिंग फैक्ट पे चर्चा कर लेते हैं कि 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को पटना में विद्रोह का शुरुआत हुआ था, जो अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का चिराग पटना से भी जला था। उसका नेतृत्व पीर अली किए थे। वो एक्चुअली में एक किताब विक्रेता थे और जिसमें एक ब्रिटिश अफीम का व्यापारी मारा गया था। तो आपको बताना है कि उसका नाम क्या था और उसके बदले करीब सत्रह लोगों को ब्रिटिश हुकूमत ने मौत के घाट उतार दिया था। तो आप इस प्रश्न का जवाब आप कमेंट बॉक्स में डालिए। अब चलिए आज का प्रैक्टिस शुरू करते हैं, practice set. तो ये रहा आपका पहला सवाल कि British British East India Company में नायाब नायाब का हाँ निम्नलिखित में पद पद निम्नलिखित में से किसे मिला था? राजा राम नारायण, सीताब राय, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो इसमें राजा का पद सी मतलब इन दोनों को मिला था। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि किस संधि के द्वारा अंग्रेजों ने बंगाल और बिहार की बंगाल और बिहार का दीवानी अधिकार प्राप्त किया था अंग्रेजों ने। तो ये आज का आसानी सवाल है, आप जानते ही होंगे कि इसका ऑप्शन है इलाहाबाद की संधि, सुगौली की संधि, बक्सर की संधि, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ए, इलाहाबाद की संधि से अंग्रेजों ने बंगाल और बिहार के दीवानी अधिकार प्राप्त किया था। और सुगौली की संधि जो है उससे एक्चुअली में सिर्फ बाउंड्री तय हुआ था भारत और नेपाल के बीच में। अगला सवाल देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत बिहार में बत्तीसवीं इन्फेंट्री से शुरू हुई थी, यह अभी कहाँ अवस्थित है? ऑप्शन ए देवघर, बी है दानापुर, सी है मुंगेर और डी आरा। तो ये एक्चुअली में बत्तीसवीं इन्फेंट्री देवघर में स्थित है। एक्चुअली में रोहिणी एक जगह है देवघर में, वहीं से शुरू हुई थी। और इससे एक फैक्ट ये भी है कि बत्तीसवीं इन्फेंट्री वहाँ पे नॉर्मन लेस, लेस्ली और सार्जेंट ग्रांट के अधीन था, लेकिन विद्रोह को एक्चुअल में मैकडोनाल्ड मैकडोनाल्ड थे, उन्होंने विद्रोह को दबाया था। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। <clears throat> निम्नलिखित में से किन राजाओं ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ब्रिटिशों का मदद किया था? ब्रिटिशों को मदद कौन-कौन किया था? ए है दरभंगा का महाराज, बी है डुमराव का महाराज, सी है हथुआ का महाराज और डी है उपरोक्त सभी। आप सोचिए और बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। ये जितने राजा थे, दरभंगा के महाराज, डुमराव का महाराज, हथुआ का महाराज, इन सबों ने अठारह सौ सत्तावन क्रांति में अंग्रेजों की मदद की थी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, पाँच दिसंबर उन्नीस सौ बाईस में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी का सत्र, सॉरी दिसंबर 1922 में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी का सत्र गया में हुआ था, जिसके अध्यक्ष कौन थे? ये एक्चुअली में बिहार से रिलेटेड है, इसलिए ये सवाल को यहाँ पे रखा गया है। ये ऑप्शन है लाला लाजपत राय, बी है विजय राघवाचार्य, सी है हकीम अजमल खां और डी चितरंजन दास। तो इसका सही आंसर होगा चितरंजन दास। चितरंजन दास अध्यक्ष थे कांग्रेस कमेटी के। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, बिहार में पाए गए पाषाण काल, पाषाण युग के अवशेषों का मिलान कीजिए। इसमें एक्चुअली में क्या क्या मिला था पाषाण युग में? यहाँ पे खुरपी, कुदाल, पत्थर की कुछ मूर्तियाँ मिली थी। वही सब जो आप जो फ्रेंच लैंग्वेज यहाँ देख रहे हैं ना, हिंदी से अंग्रेजी होने में ये नहीं आ पाया है। तो क्या क्या मिला था? वो खुरपी मिला था, पत्थर के कुछ वो मिला था। तो मुंगेर में मध्य पाषाण युग में मिला था, चिरांद सारण। देखिए ये ऑब्जेक्टिव में ऐसे भी सवाल आता है कि पाषाण युग के अवशेष कहाँ मिले थे सबसे पहले, तो वो चिरांद में मिला था सारण से। तो ये एक इंडिविजुअल भी इंडिविजुअल भी एक महत्वपूर्ण सवाल ये रहता है। लेकिन मुंगेर में मध्य पाषाण मिला था, चिरांद में मिला था नौ पाषाण, वैशाली में नौ पाषाण युग में। तो यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर डी मतलब उपरोक्त सभी, यहाँ सभी आंसर सही है। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, ऋग्वेद में बिहार क्षेत्र के लिए कौन से शब्द का प्रयोग किया गया था ऋग्वेद में? ए ऑप्शन है किकट, बी है बरात, सी है दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। तो बिहार के लिए दोनों किकट और बारात दोनों यूज किया गया था। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। फिर नेक्स्ट देखते हैं, अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र के अनुसार 16 महाजनपदों से, जानते ही होंगे कि उस समय 16 महाजनपद थे जनपद काल में, जिसमें से तीन महाजनपद, देखिए इंडिविजुअली बोलिएगा तो ये भी एक सवाल है कि 16 महाजनपद से कितने महाजनपद बिहार में अवस्थित थे। तो तीन महाजनपद बिहार में अवस्थित थे, उसके राजधानी का मिलान कीजिए। जैसे अंग, उसका राजधानी कहाँ था? चंपा, ये सही है गलत है, आज आज के समय ये भागलपुर में है। दूसरा है मगध, जिसको गिरिव्रज या राजगृह बोलते हैं, राजगीर, बाद में पाटलिपुत्र राजधानी हो गया। और तीसरा बज्जी महाजनपद था, जिसका राजधानी <clears throat> उस समय वैशाली था। तो इसका ऑप्शन ए एक दो है, बी दो तीन है, सी एक तीन है। तो इसका सही आंसर कौन होगा? सभी। ये सारा, ये तीन महाजनपद थे, अंग, मगध और बज्जी, और इसका राजधानी जैसा यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल सही आंसर है। आप लोग को जानकारी के लिए ये इस तरह का प्रश्न रखा गया है कि आप सवाल देखिए और आंसर करिए, अगर नहीं आता है तो एक जानकारी एडिशनल आपको मिल जाए। अगला सवाल देखते हैं, अशोक ने अपने शासन के किस वर्ष गया के निकट, गया के निकट आ, बराबर की पहाड़ियों में सुदामा गुफा का सुदामा गुफा का निर्माण करवाकर उसे आजीवकों को दान दे दिया। आजीवक संप्रदाय जानते ही होंगे कि बराबर ये भी सवाल आता है ऐसे कि बराबर की पहाड़ियों में सुदामा गुफा का निर्माण करा के किसको दे दिया। तो एक सवाल ऑलरेडी ये है कि आजीवकों को दे दिया कि एक सवाल यहाँ पे ये है, मैं यहाँ पे पूछ रहा हूँ कि अशोक ने अपने शासन के किस वर्ष गया के निकट, है ना, ये आजीवक को दान दे दिया गया। ऑप्शन ए है दसवें बरस, बी है ग्यारहवें बरस, सी है बारहवें बरस, डी है तेरहवें बरस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बारहवें बरस। नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि ये विश्वविद्यालय का नाम है और संस्थापक का नाम है। विक्रमशिला महाविहार, महाविहार धर्मपाल, उदंतपुरी विश्वविद्यालय गोपाल, जगदल विश्वविद्यालय रामपाल, नालंदा विश्वविद्यालय कुमारगुप्त। और इसी से संबंधित आप जानते होंगे कि हुएन सांग भी आया था पढ़ने के लिए, वो कहाँ पढ़ता था आपको पता होगा, किस विश्वविद्यालय में पढ़ता था। एनीवे, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि कौन सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे विक्रमशिला, धर्मपाल, उदंतपुरी गोपाल, जगदलपुर, जगदल विश्वविद्यालय रामपाल, नालंदा, तो यहाँ पे सभी सही है। इन विश्वविद्यालयों को ध्यान रखिएगा कि आपको मैच द कॉलम करके एबीसी करके मिलाने दिया जाए, या फिर इंडिविजुअली पूछ दे कि उदंतपुरी विश्वविद्यालय का स्थापना किसने किया, या इनमें से किसी के बारे में पूछ दे। तो आप ध्यान रखिएगा, इस तरह के सवाल अक्सर आते रहते हैं। तुगलक काल में अगला सवाल देखते हैं, तुगलक काल में बिहार की राजधानी कहाँ थी? तो ए है बिहार शरीफ, बी है राजगीर, सी है पाटलिपुत्र, डी है गया। तो इसका सही आंसर है बिहार शरीफ। देखिए बिहार शरीफ में एक और इससे संबंधित चीज़ यहाँ आप नोट कर लीजिए कि मलिक बया का मकबरा बिहार शरीफ में ही स्थित है। अगला सवाल देखते हैं, पानीपत की प्रथम लड़ाई 1526 में हुआ था के बाद किसने बिहार में स्वतंत्र सत्ता की स्थापना किए थे? तो ए ऑप्शन है सरफराज खान, बी है मोहम्मद शाह नूरानी, सी है मलिक गाजी, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है मोहम्मद शाह नूरानी। मोहम्मद शाह नूरानी स्वतंत्र सत्ता का स्थापना किया था। नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि पहला, दो दो बार पहला है, पहला मुगल बादशाह जिसका राज्याभिषेक पटना में हुआ था। ए है फारूक सियर, बी है शाह आलम द्वितीय, सी है मोहम्मद शाह, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा फारूक सियर। फारूक सियर ऐसा बादशाह है जिसका राज्याभिषेक राज्याभिषेक पटना में हुआ था। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर ईस्वी में बिहार में सन्यासी विद्रोह का प्रमुख केंद्र कहाँ रहा था? ए है गया, बी है पटना, सी पूर्णिया और डी मुजफ्फरपुर। तो सन्यासी विद्रोह का प्रमुख केंद्र बिहार में पूर्णिया में था। तो ध्यान रखिएगा, इस तरह के सवाल अक्सर आए आते हैं एग्जाम में, और अगर आ गए तो इसे चूकना नहीं है, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस के समय पटना सचिवालय के सामने गोलीकांड की स्थिति को हुआ था। देखिए उन्नीस सौ बयालीस तो सबको पता है, उन्नीस सौ बयालीस में ही सचिवालय गोलीकांड हुआ था। तो आपको ये बताना है कि नौ अगस्त हुआ था, दस अगस्त को, ग्यारह अगस्त को या बारह अगस्त को। तो इसका सही आंसर है ग्यारह अगस्त। ग्यारह अगस्त को सचिवालय गोलीकांड हुआ था।
नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि बिहार के बिहार के प्रथम हिंदी दैनिक कौन था? प्रथम हिंदी दैनिक का नाम क्या था? सर्वहितैषी, सर्चलाइट, बिहार हेराल्ड या इंडियन नेशन? तो इसका सही आंसर है सर्वहितैषी। ये प्रथम हिंदी दैनिक था। और जो सर्च लाइट था इसका प्रकाशन सैयद हैदर हुसैन 1917 में किए थे। और बिहार हेराल्ड का गुरु प्रसाद सेन 1875 में किए थे। और इंडियन नेशन का पब्लिकेशन कामेश्वर सिंह दरभंगा के राजा किए थे। तो ये सब भी नाम आप ध्यान रखिएगा कि ये आपको आगे काम आए। नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार करके कहाँ भेजा गया था। जैसा कि आप जानते हैं कि 18 अगस्त 8 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट में प्रस्ताव हुआ था, है ना, कि भारत छोड़ो पे अब जोड़ देना है। इसी बीच में ऑपरेशन जीरो आवर के तहत 9 अगस्त 1942 को तड़के सारे जो लीडर्स थे भारत के उनको गिरफ्तार कर गया कर लिया गया था और सबको अलग अलग जेल में रखा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन है, ए है Bankipur jail, B Bhagalpur jail, C Hazaribagh jail और सी कैंप जेल में रखा गया था। तो प्रश्न संख्या सत्रह है और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो इनको गिरफ्तार करके बांकीपुर जेल, ये पटना में ही इनको रखा गया था। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं कि भारत के मानक समय और पटना के स्थानीय समय में, देखिए ये हो गया standard time, S T standard time, और ये हो गया लोकल टाइम जिसको स्थानीय समय बोलते हैं। तो भारत के मानक समय और पटना के स्थानीय समय में कितने समय का अंतर है? तो अगर आपको ये पता ही होगा कि जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है ये साढ़े बिरासी डिग्री लैटिट्यूड पे है और पटना का अगर पटना का अगर ये मालूम होगा आपको देशांतर लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, तो उससे आपको ये डिफरेंस आप निकाल सकते हैं। तो ये ऑप्शन है दस मिनट, बी है आठ मिनट, सी है बारह मिनट और डी पंद्रह मिनट। तो इसका सही आंसर होगा पंद्रह मिनट। तो ये रहा आपका आज का सेट नंबर आठ और आशा है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। Thanks for watching.